राम कोशल्या मा का प्यारा भरत कैकेई का ध्रुवतारा जूर्यवंश को मिला सहारा शत्रुग्न लखन सुमित्रा नंदन अयोध्या में आए एक दिन महर्शी गुरू विश्वमित्र राम और लक्षमन को मैं अपना शिष्व बनाऊंगा कुमार सवीर बनने की उन्हें में शिक्षा भी दूंगा ये सुनकर राजा दशरत और उनकी रानिया हुए प्रसत वेद वेदान्त और शास्त्रों का ग्यान देखते ही देखते दोनों बने बुद्धिमान और बल्वान ये है दिव्य शस्त्र जिनकी शक्ति है अपार बात है एक दिन की तभी अचानक हिलने लगी धर्ती और सामने अचानक प्रकट हुई वहेंकर राक्षसी ताड़का राम इसका बद करो जब वो बड़े हुए तो उनका विवा राजा जनक की पुत्री सीता से हुआ था फिर गुरू विश्वमित्र ले गए राम को मिठिला राज जित जहां आयोजित किया गया था सीता का स्वेंबर जो यह महांशिव धनुष उठा सकेगा और प्रत्यंचा चड़ा पाएगा उसी से विवाह करेगी राजकुमारी सीता एक के बादे कई राजकुमार आए लेकिन एक भी शिव धनुष ना उठा पाए तभी गुरू विश्वमित्र का आशिरवाद लिये आये शिरी राम उठाया उन्होंने शिव धनुष प्रत्यंचा चड़ाई और कर दिये उस धनुष के दोखा लेकर सीता को अपने संग राम तुम हो विजए देवों ने पुष्प बरसाए रिशी मुनियों ने मंगला चरणगाए राजा दशरत खुश हुए देखके राम और सीता का प्यार जब राजा दशरत राम को राजा बनाने के विचार में थे कैके ही आई चेहरे पर घुस्सा लेकर महराज याद है आपने दिये थे मुझे दो वर्दान मेरा वचन मेरा अभीमान आज मैं चाती हूँ वो दो वर्दान पहला वर्दान मेरे पुत्र भरत को मिलेगा अयोध्या का सिंगासन और दूसरा वर्दान की राम को चौदा वर्ष का वनवास मिले वचन देता हूँ कहए तुम्हारा दूसरा वर्दान पूरा होगा राम को चौदा वर्ष का वनवास मिलेगा जंगल में एक छोटी सी कुटिया बनाई राम और लक्ष्मन ने सीता ने घर को सजाया और छोटी सी कुटिया को स्वर्ग बनाया कितना सुन्दर कितना प्यारा काश ये होता हमारा स्वामी मुझे वो हिरन चाहिए बहिया ये हिरन तो सच में बहुत ही सुन्दर है लक्ष्मन तुम यहीं अपेक्षा कर सीता का ध्यान रखो आप निश्चिंध हो कर जाए लक्ष्मन मैंने कहा था ना राम पर आई है कोई बड़ी मुसीबत जाओ जाकर उनकी मदद करो फिर चले राम को लाने और सीता से बोले ये लक्ष्मन रेखा किसी को देगी नहीं अंदर आने आप इस रेखा के अंदर ही रहिए जब श्री राम वनवास में थे तब एक दिन रावन दोके से उनकी पत्नी सीता का अपहरण करके उन्हें लंका ले गया कुछ देर के बाद सीता को एक आवाज आई बाहर एक बूढ़ा साधू मांग रहा था कुछ आहार भवती बिख्षाम देही भवती बिख्षाम देही और जैसे ही सीता लक्षमन रेखा के बाहर आई साधू ने अपनी असलियत दिखाई वो साधू नहीं था रावर था देखते ही देखते हो गया वो फुर्ण दोनों दोड़ कर कुटिया की ओर आए पर हुए चिंतित जब सीता को वहां ना पाए सीता फिर श्री राम ने रावन को कैसे हराया उनके पास तो कोई सुकपावो भी नहीं था राम बहुत साधारन थे पर बहुत बहादूर भी थे जब वो सीता को ढूंडते हुए निकले तो उनकी मुलाकात हनुमान सुग्रीव और अन्यवानरों से हुई रास्ते में राम और लक्षमन को मिला एक पंडित पर वो कोई साधारन नहीं था पंडित शिरी राम ने पहचान लिया हनुमान को हनुमान हनुमान उनका भक्त बन गया हनुमान सुग्रीव और उनकी वानर सेना की मदद से वो सीता माता को ढूंड पाए संपाती बोला समंदर पार सोयोजन दूर रहता है रावन और हनुमान निकल पड़े लगा के सारा जोर सीता की दशा देख हनुमान हुए उदास और भारी मन से बोले जाकर सीता के पास सीता माता मैं हनुमान श्री राम चंद्र ने भेजा है मुझे ये देखिए राम की अंगूठी को देखकर विश्वास हुआ उन्हे हनुमान पर हनुमान रावण ने तो मेरा सारा चैन छीन लिया समझ में नहीं आता जीवन ने मुझे ये दुख क्यों दिया चिंता ना करे माता तब हु राम आपको बचाने आने ही वाले हैं मुर्क वणर तू तो गया काम से हाँ क्यों ना इसकी पूझ ही जला दू आग लगा दी जॉए लेकिन रावण को क्या पता था कि उसे इसके लिए बढ़ जाएंगे लेने के देने हनुमांग जी ने अपनी जलती हुई पूच से आग लगाई हर दिशा में जब पूरी लंका में शोर मच गया भागो भागो सब लेकिन लंका और उनके बीच में महासागर था और उसे पार करने के लिए उनके पास न कोई रास्ता था न कोई जहास था फिर भी उन्होंने हार नहीं मानी अपने वानर मित्रों की सहायता से उन्होंने समुंदर में पुल बनाया पहुचते ही लंका राम ने अंगत को भेजा कि वो रावन को आखरी चेतामनी दे आएं गेंतु रावन टस से मसना हुआ फिर राम ने युद्ध घोशिक कर दिया कि नाम है मेरा कुम्ब करण भूक लगी है मुझे सुनों नन्हे बंदरों मैं तुम सबको खा जाओंगा तीक गदा खुमा के कुम्ब करण के होश आये ठिकाने परंतु कुम्ब करण भी था बड़ा योध्धा उसने हनमान जी को पूरी शक्ती से दे पठका प्रभू राम ने उस पर चलाया दिव्य अस्त और कुम्ब करण का कर दिया विनाश राम छोड़ूगा नहीं मैं तुम्हें राम तुम्हारे पास तो चलाने के लिए रत भी नहीं है देवताओं ने जैसे ही उपहार दिया सुनहरा रत राम को ये देख बहुत गुस्सा आया राक्षसराज रामण को फिर क्या जम कर हुई लड़ाई राम रामण के युद्ध से पूरी धर्ती धर्राई फिर इसके बाद रामण का रत और उसके तीर राम ने दोड़ दिया गिरते ही धर्ती पर रामण ने एक बड़ा रूप लिया और फिर से राम पर खमला कर दिया राम ने रामण के दस्सिर काटने चाहे पर वो अपने प्रयास में नाकाम रहे तब ही विभीषण ने राम को बताया कि वो ब्रह्मास्त्र उसकी नाभी में मारे तब ही उसको जा सकेगा हराया जै जी रामण तो बच्चों तुमने देखा बुराई कितनी भी ताकतवर क्यों न हो उसका अंत तय है जीत हमेशा धर्म और नीती की ही होती है और दशेहरे का तयोहार बुराई पर अच्चाई और अधर्म पर धर्म की जीत का प्रतीक है जो हमें हमेशा धर्म और सही राहा पर चलने की सीख देता है और इसलिए हम हर साल तशेहरे की रूप में रावन तहन कर पुराई पे अच्छाई की जीत का जश्न मनाते हैं तो तुम लोग रामायन की ये सीख याद रखोगे? हाँ बाबा, हम सब की तत्व से आज सभी को विजया तश्मी की होड़ी शुकान आएं हाँ प्टशे रागो तो